दोस्तों 2023 में इतने कुछ खास Electric Scooter देखने को नहीं मिले क्योंकि टेस्टिंग एंड नए गवर्नमेंट के रूल की वजह से Electric Scooter लॉन्च जो है डिले हो चुके हैं। बट इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाले हैं पांच नए Electric Scooter जो कि ट्रस्टेबल ब्रांड की होने वाली है, क्योंकि नए ब्रांड की सर्विस जो अच्छी नहीं होती तो 2024 में तबाही कर सकते हैं ये Electric Scooter. तो एंड तक वीडियो को जरूर देखना, काफी डिटेल से हम इस वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। तो इन पांचों में से आप कोई भी चॉइस कर सकते हो। तो नंबर पांच पर जो Electric Scooter ब्रांड है वो बहुत ही बड़ा ब्रांड है, आप इसको ट्रस्टेबल से भी ट्रस्टेबल बोल सकते हो क्योंकि इन्होंने Electric Scooter में काफी काम किया है। एंड फर्स्टली ये Electric Scooter का जो नाम है वो है यार गोगोरो इलेक्ट्रिक। सबसे पहले इनका फर्स्ट फोकस तो स्वैपिंग बैटरी नेटवर्क पर है। छह सेकंड में आप इसकी बैटरी चेंज करके फुल चार्ज वाली बैटरी ले सकते हो, जो इंडिया में ये पॉसिबल करके दिखाने वाला है गोगोरो। इतनी फास्ट सर्विस एंड इतनी ज़्यादा अवेलेबिलिटी रहने वाली है, तो आप बोल सकते हो कि जो ग्लोबल प्लेयर है वो इंडियन मार्केट में आया है। तो इनको फंडिंग का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, फंडिंग इनके पास बहुत ही ज़्यादा है। तो इससे हमें फ़ायदा ये होगा कि अवेलेबिलिटी काफ़ी रहने वाली है। एंड ये गाइज काफ़ी ब्रांड के साथ पार्टनरशिप भी करने वाले हैं एंड उसके बाद ये जो है अपने स्कूटर को भी लॉन्च करने वाले हैं। तो स्कूटर की बात करें तो आपको डुअल बैटरी सिंगल बैटरी का ऑप्शन मिलने वाला है। सिंगल बैटरी में आपको जो रेंज देखने को मिलेगी वो अप्रॉक्सली 110 किलोमीटर तक सिंगल चार्ज में, एंड अगर आप इसमें डुअल बैटरी का ऑप्शन लेते हो तो इसमें अप्रॉक्सली 180 से लेकर 190 किलोमीटर तक रेंज देखने को मिल सकती है। फीचर्स की बात करें, अनलिमिटेड फीचर्स आप इसको बोल सकते हो, जो कि एब्सोल्युटली इंडियन मार्केट में जो नए फीचर्स नहीं है वो global player Gogoro Indian market में कुछ नया फीचर्स के मामले में लेकर आने वाला है। अभी तक इन्होंने कुछ अनाउंसमेंट फीचर्स के बारे में नहीं किया है, बट बोला है कि 2023 के एंडिंग तक हम इस Electric Scooter को लॉन्च कर सकते हैं। बट अप्रॉक्सली अगर हम थोड़ा लेट भी पकड़ते हैं तो फाइनली 2024 के स्टार्टिंग तक तो आपको गोगोरो की Electric Scooter इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है। तो यार मेन क्वेश्चन आता है प्राइसिंग के ऊपर। प्राइसिंग की बात करें गाइस तो प्राइसिंग इसकी भी कम ही रहेगी। इनके कॉम्पिटिशन में सबसे मेन आएगा ओला इलेक्ट्रिक। तो आप बोल सकते हो कि ओला इलेक्ट्रिक के आसपास इसकी प्राइसिंग रह सकती है वन लाख टेन थाउजेंड से लेकर वन लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड तक इसकी प्राइसिंग रह सकती है। लेकिन इसमें आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, ओनली स्कूटर भी ले सकते हो और जो बैटरी है वो रेंट पर पर मंथली आपको पे करना पड़ेगा। तो वैसा भी कुछ आपको आने वाले टाइम में ऑप्शन देखने को मिल सकता है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट ब्रांड के बारे में बात करते हैं, सुजुकी की तरफ से ब्रुगमैन इलेक्ट्रिक। ब्रुगमैन इलेक्ट्रिक ये काफी टाइम से का टेस्टिंग कर रही है एंड काफी बार इसको देखा गया है रोड पर, जैसे कि ब्रुगमैन पेट्रोल में आती है, वैसे ही सेम वर्जन में ये इलेक्ट्रिक पर भी आने वाली है। तो आप बोल सकते हो जैसे कि टाटा की नेक्सॉन है पेट्रोल में एंड इलेक्ट्रिक में वैसा ही कुछ सीन देखने को मिलने वाला है। तो इनका सीन कुछ ऐसा हुआ कि ये काफी टाइम से टेस्टिंग कर ही रही है, बट नए गवर्नमेंट्स के रूल्स या नए गवर्नमेंट के जो नॉर्म्स वगैरह आ रहे हैं उसके हिसाब से इनको जो है लॉन्च करने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल पर काम करने के लिए इनको काफी बड़ी टीम लगती है, काफी फोकस से काम करना पड़ता है। सो लेट होने का रीजन यही है। तो आने वाले टाइम में इसका कंपटीशन में कोई भी नहीं रहने वाला है। लुक काफी बल्कि लुक होने वाला है और कई सारी डिटेल्स तो नहीं है, बट आपको रेंज जो मिलने वाली है वो आपको 120 किलोमीटर तक रेंज देखने को मिल सकती है। लेकिन गाइज ये बात कंफर्म है कि 100% 2024 में तो सुजुकी की तरफ से ब्रुगमैन Electric Scooter देखने को तो मिलेगी ही मिलेगी। बात करें मेन प्राइसिंग के बारे में तो प्राइसिंग इसकी आप बोल सकते हो कि अप्रॉक्सली जो पेट्रोल वाला वर्जन है उससे आप 25,000 से लेकर 30,000 तक एक्स्ट्रा आप लगा सकते हो, उसके आसपास इसकी प्राइसिंग रह सकती है। तो चलिए यार बात करते हैं अभी नेक्स्ट Electric Scooter के बारे में। अभी टॉप तीन बचे हैं और ये तीन ही Electric Scooter तबाही करने वाले हैं। नंबर तीन पर है टीवीएस की तरफ से फर्स्ट इंडिया की ऐसी हाई लेवल की and high performance high features वगैरह आप इसको बोल सकते हो, एक ब्रांडेड Electric Scooter आप इसको बोल सकते हो। टीवीएस की तरफ से आने वाली TVS X electric scooter next level की Electric Scooter है गाइस। सबसे पहले तो ये परफॉर्मेंस में एंड फीचर्स में सबसे आगे जाने वाली है, बट प्राइसिंग के बारे में अगर हम बात करते हैं तो प्राइसिंग भी इसकी बहुत ही आगे जाने वाली है, बट फिर भी अगर इसमें कुछ चेंजेस होता है तो आपके लिए बेस्ट रह सकती है, क्योंकि इसमें मोटर जो यूज की है 11 किलोवाट की मोटर यूज की है जो कि 105 kmph का टॉप स्पीड प्रोवाइड करती है। अगर हम पिकअप की बात करें तो 0 टू 40 2.6 सेकंड में जाती है, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस निकल के आता है। 140 किलोमीटर की रेंज मिल जाती है एंड दिखने में गाइज ये Electric Scooter काफी प्रीमियम लगने वाली है। लेकिन हमने इनके वेबसाइट पर जाकर देखा तो इसकी प्राइसिंग अप्रॉक्सली ढाई लाख रुपए आ रही है, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। बैंगलोर में ही सिर्फ अवेलेबल दिखा रहा है, मतलब बुकिंग के लिए अगर हम जाते हैं तो ये कुछ सीन इनके वेबसाइट पर है। बट फिर भी आपको क्या लगता है टीवीएस एक्स के बारे में कमेंट में जरूर बताइए। अभी दो Electric Scooter बचे हैं जो कि तबाही तो कर सकते हैं, दोनों में से तो एक तो करेगी ही करेगी। दो नंबर पर है ओला की तरफ से S one X electric scooter या एक्स प्लस Electric Scooter जो कि हाल ही में लॉन्च हुई है। अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो अप्रॉक्सली एक लाख रुपए से इसकी प्राइस शुरू होती है, जो कि वन लाख टेन थाउजेंड तक जाती है। नाइन्टी के एम पी एच का टॉप स्पीड मिलने वाला है। अगर आपका बजट बहुत ही कम है, मतलब बजट नहीं बढ़ा सकते बट फीचर्स वगैरह अच्छी चाहिए, अवेलेबिलिटी जो ओला इलेक्ट्रिक की है वो इजीली अवेलेबल हो जाती है। डेढ़ सौ किलोमीटर का रेंज मिलने वाला है एंड सिक्स किलोवाट की मोटर देखने को मिलने वाली है। तो गाइस देखो यार, ओला इलेक्ट्रिक में आपको ज्यादा कुछ देखने की जरूरत नहीं होने वाली है, इजीली ये कहाँ पर भी अवेलेबल हो जाती है। 2023 के एंडिंग तक तो ये Electric Scooter आ सकती है या थोड़ी लेट भी होती थी 2024 में ये Electric scooter तबाही कर सकती है, क्योंकि इसकी प्राइसिंग जो है एक बहुत ही अच्छी प्राइसिंग इन्होंने रखी है। एंड सबसे मेनली यार इंपॉर्टेंट, सबसे टॉप पर 2024 के स्टार्टिंग से ही ये Electric scooter नंबर वन पर आ चुकी है, होंडा की फर्स्ट Activa Electric scooter. सबसे पहले इनके जो सीईओ है उन्होंने फर्स्ट तो कंफर्म किया था कि 2023 के एंडिंग से इसके अपडेट आने शुरू हो गए एंड 2023 के स्टार्टिंग में ये Electric scooter इंडियन मार्केट में हम लॉन्च करने वाले हैं। तो ये तो कंफर्म है कि Electric scooter तो होंडा की आने वाली है, बट वो आएगी तब तबाही करने वाली है, क्योंकि सबसे पहले तो इसकी बैटरी जो है, जो कि बहुत ही हाई लेवल की बैटरी इन्होंने यूज की है, जैसे कि गोगरो इलेक्ट्रिक की है वैसे आप बोल सकते हो, या उससे भी पावरफुल बैटरी आप होंडा की बोल सकते हो। स्वैपिंग बैटरी आप कर सकते हो, तो रिमूवेबल बैटरी भी मिलने वाली है। चार्जिंग नेटवर्क इनके जो होंडा के ऑफिशियली देखने को मिलने वाले हैं। और बोला जा रहा है कि जो एक्टिवा है जो पेट्रोल आईसी इंजन में आती है, वैसे ही कुछ चेंजेस के बाद सेम लुक में आपको एक्टिवा इलेक्ट्रिक भी देखने को मिल सकती है। अगर हम रेंज की बात करें तो इसमें भी आपको सिंगल बैटरी, डुअल बैटरी का ऑप्शन देखने को मिल सकता है। 100 किलोमीटर से लेकर 180 किलोमीटर तक आपको रेंज देखने को मिलेगी। और होंडा का जो गाइस ब्रांड है वो बहुत ही ट्रस्टेबल ब्रांड है। इन्होंने काफी टेस्टिंग भी की है। काफी टेस्टिंग वगैरह करने के बाद फाइनली जब ये Electric scooter लॉन्च करेगी, अगर इसकी प्राइसिंग अच्छी रहती है तो तबाही कर सकती है। काफी सारे Electric scooter को ये पीछे छोड़ सकती है। बट होंडा ने बोला है कि एक्टिवा लुक के साथ देखने को मिल सकती है, दूसरे लुक के साथ भी आती है तब भी होंडा का जो ब्रांड है उसके हिसाब से अच्छी Electric scooter चल सकती है। अगर हम एक्सपेक्टिंग प्राइसिंग की बात करें, वन लाख थर्टी थाउजेंड से लेकर वन लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड तक इसकी एक्स शोरूम प्राइस रह सकती है। सो गाइज ये थे कुछ पांच Electric scooter जो कि हंड्रेड परसेंट यार 2024 में तबाही करने वाले हैं। अगर आपको कोई Electric scooter लेनी है 2024 में तो इन पांचों में से आप कोई भी ले सकते हो। आपको कौन सी अच्छी लगी कमेंट में जरूर बताइए। एंड इसी वीडियो गाइस हम काफी आपके लिए बनाते हैं, तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिए।